तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Tak में और जिस दिन का आप सबको बेसब्री से इंतजार था वो दिन आ चुका है। जी हाँ, IPL की शुरुआत आज से होगी। CHEPAUK में खेला जाएगा Chennai Super Kings और रॉयल चैलेंजर्स BENGALURU के बीच में ये मैच, और Chennai Super Kings के फैंस और RCB के फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे MS DHONI की। जी हाँ, हालांकि कप्तानी अब नहीं रही है उनके पास। इस वीडियो में हम आपको बताऊंगी कि बतौर कप्तान Chennai Super Kings के लिए कितने लकी थे हमारे थाला। इसके अलावा CHEPAUK में कितना मुश्किल है किसी भी विजिटिंग टीम के लिए जीत हर दर्ज करना। और इसके अलावा ओवरऑल हेड टू हेड की बात करेंगे CSK vs RCB और RCB का क्या रिकॉर्ड रहा है CHEPAUK में और कब लास्ट दफा जो है RCB ने यहाँ जीत दर्ज की थी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं MS DHONI की। Ruturaj Gaikwad आपको बतौर कप्तान नजर आएंगे इस सीजन में कप्तानी करते हुए, और MS Dhoni has stepped down from this role. लेकिन अगर कप्तानी की बात की जाए, ओवरऑल अगर IPL की बात की जाए तो MS DHONI ने 133 मैचेस जो हैं जीते हैं बतौर कप्तान। लेकिन बतौर CSK कप्तान उनका रिकॉर्ड कितना रहा है, कितने मैचेस खेले हैं, आइए देखते हैं। अगर आप रिकॉर्ड देखें, MS Dhoni as CSK captain in the IPL, 212 matches में उन्होंने CSK की कप्तानी की है, जिसमें 128 मैचेस में उनको जीत मिली है और 82 में हार मिली है, दो नो रिजल्ट रहा है। इसके बाद जैसे कि मैंने आपको कहा, ओवरऑल 133 IPL विन्स जो हैं MS DHONI के नाम है in IPL, which includes any other team other than CSK। लेकिन इसके अलावा CHEPAUK की बात करते हैं। मैंने कहा आपको कि विजिटर्स का यहाँ पे लक ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है। कौन सी ऐसी टीम है जिसने यहाँ पर CSK को लास्ट हराया था, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर CSK की CHEPAUK की बात की जाए रिकॉर्ड की, तो 70% यहाँ पर उनको जीत हासिल हुई है। अब देख सकते हैं CSK ने यहाँ पर 64 मैचेस खेले हैं, जिसमें 45, जी हाँ 70% जो है 45 मैचेस यहाँ जीते हैं, 18 में हार का सामना करना पड़ा है, एक टाइड है और हाईएस्ट स्कोर देखा जाए तो 246 है, लोअर स्कोर 109। इसके अलावा यहाँ पर ओवरऑल क्योंकि CSK vs RCB की बात हो रही है, ओवरऑल दोनों टीमों का क्या रिकॉर्ड रहा है, हेड टू हेड क्या जो है आंकड़े बताते हैं, आइए इस वीडियो में मैं आपको दिखाती हूँ। हेड टू हेड देखा जाए मैचेस कितने हुए हैं दोनों के बीच में, 31 मैचेस हैं जिसमें से Chennai Super Kings को 20 में जीत मिली है, RCB को 10 में जीत मिली है और एक नो रिजल्ट रहा है। इसके बाद अगर RCB का रिकॉर्ड CHEPAUK पे देखा जाए तो वो किस तरह रहा है। When was the last time RCB had won a match in Chepauk? That was way back in 2008. 2008 में RCB को यहाँ इकलौती जीत मिली थी, जो कि इनॉग्रल सीजन के बाद कभी भी यहाँ पर RCB नहीं जीत पाई है। तो मैचेस CHEPAUK में दोनों टीमों के बीच में 9 खेले गए हैं, जिसमें से Chennai Super Kings के नाम 8 जीत हुई है और RCB, जैसे कि मैंने आपको कहा, एक लौती जीत उनको मिली थी और वो जीत थी 2008 में, जो कि सबसे पहला IPL का सीजन था। तो यहाँ पर जितने भी RCB फैंस हैं उनको करनी होगी बहुत सारी पूजा और they have to cross their finger कि आज वो दिन हो जब उनको इस मैच में जीत मिले। लेकिन चेन्नई का जिस तरह से रिकॉर्ड रहा है CHEPAUK पर, चेन्नई फैंस काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहे होंगे। आप कमेंट्स सेक्शन में जाके मुझे बताइए, आप CSK फैन हैं, थाला फैन हैं या आप RCB फैन हैं, किंग कोहली फैन हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसके अलावा the Sports Tak dot com पर भी जाके सारी खबरें पढ़ सकते हैं, स्टैट्स देख सकते हैं। इसके अलावा Sports Tak का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, आईटेल का फ़ोन ले आइए, एक ऐसा फ़ोन जो आपके बजट के अंदर आता है, 10 मिनट में चार्ज हो जाता है। I am getting out of breath, so I am going and getting my snacking option, healthy snacking option which is American pistachios. और क्रिक रॉकेट एक ऐसा ऐप जहां पर लाइव स्कोर अपडेट सबसे फटाफट आपको मिलते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।